Hello everyone, last video में हमने दिनचर्या अध्याय में व्यायाम तक पढ़ लिया था, तो आज हम उसके आगे कंटिन्यू करेंगे। तो सबसे पहले हम एक बार रिवीजन कर लेते हैं। तो हमने क्या क्या पढ़ा था दिनचर्या में? हमने पढ़ा था पहले ब्रह्म मुहूर्त में उठना है, उसके बाद दंत धावन करना है, दंत धावन के बाद में अंजन का प्रयोग करना है, अंजन के बाद नस्य, धूमपान, तांबुल और गंडूष का सेवन करना है, उसके बाद में अभ्यंग करना है और अभ्यंग के बाद में व्यायाम करना है। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं हम कि दिनचर्या में व्यायाम के बाद क्या क्या करना चाहिए। तो हमने व्यायाम के व्यायाम के निषेध यहाँ तक पढ़ लिया था कि किन किन व्यक्तियों को व्यायाम नहीं करना चाहिए। अब उसके बाद हम पढ़ते हैं कि व्यायाम के बाद क्या करना चाहिए। उपटन, उपटन का प्रयोग करना चाहिए। उपटन मतलब एक टाइप से कुछ लेप लगाना या फिर कुछ चूर्ण वगैरह को लेकर शरीर के ऊपर मर्दन करना। ठीक है, तो उपटन के गुण, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि उपटन होता क्या है। जो चने या आटा सरसों इनको पीसकर उसमें तेल हल्दी मिलाकर शरीर पर मसलने को उद्वर्तन, उत्साधन या उपटन कहते हैं। ठीक है, कि कोई सा भी आटा लेकर उसमें थोड़ा बहुत तेल वगैरह मिलाकर उसको शरीर पर मर्दन करना, मालिश करना, मसलना, तो उसको उपटन बोलते हैं। इससे क्या होता है कि रोमकूपों में जो मैल जमी हुई रहती है ना, वो बाहर निकल जाती है और त्वचा कोमल और चिकनी होती है। ठीक है, और छोटे छोटे बच्चों पे भी उपटन लगाते थे जब छोटे होते हैं, या फिर अभी भी अगर किसी को त्वचा पर फुंसियाँ वगैरह होती तो वो लोग उपटन लगाते हैं। ठीक है, तो वो उपटन होता है। तो दिनचर्या में व्यायाम के बाद उपटन करना चाहिए। उपटन के गुण क्या है? उद्वर्तनम कफहरम मेदस प्रविलायनम स्थिरीकरणम अंगानाम त्वक प्रसाद करम परम। तो उपटन लगाने से क्या होता है, व्यायाम के बाद उपटन करना चाहिए, उससे कफ का नाश होता है, मेद को पिघलाकर सुखा देता है, अंगों को मजबूत करता है, त्वचा को कांति बनाता है। ठीक है, शरीर में जितना भी मेद वाला पार्ट है, कफ वाला पार्ट है, उसका नाश करता है, अंगों को मजबूत बनाता है, स्थिर होते हैं अंग और त्वचा कांतियुक्त होती है। ठीक है, मतलब जो स्किन है ना उसमें ग्लो आता है। ठीक है, अब उपटन लगा लिया तो उपटन के बाद में स्नान करना है। तो सुबह से उठे, दंत धावन करा, अंजन, नस्य, धूमपान, तांबुल, अभ्यंग, व्यायाम, उपटन और फिर उसके बाद स्नान करना है। ठीक है, तो स्नान के गुण, स्नान क्यों करना चाहिए? दीपनम रश्यम आयुष्यम स्नानम ऊर्जा बलप्रदम कंडुमल श्रम स्वेद तंद्रा त्रट दाह पापमाचित। स्नान करने से क्या होता है, जठराग्नि प्रदीप्त होती है, जो हमारा डाइजेस्टिव पावर है ना, जठराग्नि, वो अच्छी होती है। वीर्यवर्धक है, आयु को बढ़ाता है, उत्साह शक्ति और बल को बढ़ाता है। और अगर हम स्नान नहीं करेंगे तो कंडू, मल, थकावट ये सब चीज़ें होंगी। तो स्नान करने से कंडू, मल, थकावट, पसीना, उंघाई, प्यास, दाह और पापों का नाश होता है। ठीक है, तो स्नान करने से किन किन चीज़ों का नाश होता है? कंडू, मल, थकावट, पसीना, उंघाई मतलब वो यौनिंग, प्यास, दाह और पाप का नाश होता है। और उससे क्या होता है, अग्नि प्रदीप्त तो होती है, वीर्यवर्धक की आयु को बढ़ाता है, उत्साह और बल को बढ़ाता है। इसलिए प्रतिदिन स्नान करना चाहिए।
अब ठंडे पानी से स्नान करना चाहिए, गर्म पानी से करना चाहिए, उसके बारे में आगे बताया आचार्यों ने। उष्ण अम्पुना अध कायस्य प्रसेको बलावह तेनैव तुत्तमंगा अंगस्य बलहृत केश चक्षुषा। मतलब क्या है कि जो गर्म पानी गर्म पानी से अध काय मतलब गर्दन के नीचे वाले भाग में गर्म पानी से स्नान करना चाहिए और उसी गर्म से सिर को धोया जाता है। गर्म पानी से सिर स्नान किया जाए तो बालों और आंखों की शक्ति नष्ट होती है। इसलिए गर्दन के नीचे नीचे वाले जो पार्ट है ना उसमें गर्म पानी से स्नान करना चाहिए और सिर और गर्दन के ऊपर मतलब सिर और मुख को ना ठंडे या फिर सुखोष्ण मतलब गुनगुने पानी से धोना चाहिए, क्योंकि अगर गर्म पानी से सिर का स्नान किया जाए तो बाल और आंखों की शक्ति नष्ट होती है, मतलब हेयर फॉल होगा, बाल सफ़ेद हो जाएंगे या फिर आंखों की शक्ति जो देखने की शक्ति है ना वो नष्ट हो जाएगी। इसलिए गर्म पानी से सिर को नहीं धोना चाहिए, ठीक है। अब स्नान किस किस को नहीं करना चाहिए? स्नानम अर्दित नेत्राश्य कर्ण रोग अतिसारीषु आध्मान पीनस अजीर्ण भुक्त वत्सु च ग्रहीतम। मतलब अर्दित मतलब जिनको फेशियल पैरालिसिस हो गया, नेत्र मुख कर्ण रोग अतिसार आध्मान पीनस अजीर्ण और भोजन करने के तत्काल बाद। अजीर्ण बहुत सारी चीज़ें थी जिनमें अजीर्ण में वो नहीं करना था, दंत धावन एक्सेट्रा, ठीक है। स्नान भी नहीं करना है। और नेत्र मुख कर्ण रोग अतिसार आध्मान इन सब में स्नान नहीं करना है और भोजन करने के तत्काल बाद भी स्नान नहीं करना चाहिए, ठीक है। अब स्नान कर लिया, स्नान के बाद क्या आता है? भोजन। तो भोजन के लिए क्या क्या नियम बताए? जीर्णे हितम मितम च अध्यान्न वेगा नीर्येद बलात् न वेगतो अन्य कार्य स्यात् ना जित्वा साध्यम आमयान। मतलब स्नान करने के बाद और जो पहले किया हुआ भोजन है वो पच गया, अभी तक हमने स्नान किया, स्नान के बाद भोजन कर रहे हैं, तो कभी भी भोजन बिना स्नान के नहीं करना चाहिए, ठीक है। अभी तो सब कर लेते हैं क्योंकि अभी सेडेंटरी लाइफस्टाइल फॉलो कर रहे हैं, लेकिन अगर हमारे शरीर को हमको हमेशा स्वस्थ बनाए रखना है और हमको दिनचर्या का पालन करना है तो हमें स्नान के बाद ही भोजन करना चाहिए। और भोजन कब करना चाहिए? जब पहले किया हुआ भोजन पच गया हो, ठीक है, हमारा डाइजेशन सही से हो रहा हो, हमने जो पहले खाना खाया था वो पच गया, उसके बाद हमको खाना खाना चाहिए। और जो हितकर भोजन हो उसे मात्रा के अनुसार खाए, मूत्र पुरुष के वेगों को बलपूर्वक न उभाड़े, ठीक है। यदि मलमूत्र का वेग मालूम पड़े तो उन्हें दबाकर अन्य कर्मों में न लगाए। साथ ही यदि किसी प्रकार का साध्य रोग हो तो उसकी चिकित्सा किए बिना बिना भी किसी दूसरे कार्य को नहीं में नहीं रखना चाहिए। मतलब क्या है, स्नान करने के बाद और पहले का भोजन पच जाए तब अच्छा हितकर भोजन करना चाहिए। और उसके अतिरिक्त कुछ अन्य नियम बताए हैं जो हमको दिनचर्या में पालन करना चाहिए कि मलमूत्र के वेगों को बलपूर्वक न उभाड़े। अगर हमको वेग नहीं आ रहा है तो ज़बरदस्ती उनको नहीं निकालना चाहिए, और अगर वेग ऐसा लग रहा है कि मलमूत्र के वेग आ रहे हैं तो उनको रोकना भी नहीं चाहिए। और कोई भी रोग है, अगर हमारे शरीर में कोई रोग है तो उसकी चिकित्सा सबसे पहले उसकी चिकित्सा करनी चाहिए, उसके बाद कोई और कार्य करना चाहिए, ठीक है।
तो अभी तक हमने दिनचर्या में खाना खाने तक, मतलब ये एक तरह से पूरा हमारा हो गया कि हमको क्या क्या करना है। उसके बाद फिर रात्रिचर्या आएगी। तो हमको सबसे पहले क्या पढ़ा था हमने, ब्रह्म मुहूर्त में उठना है, ठीक है। उसके बाद दंत धावन करना है, ब्रशिंग करनी है। ब्रशिंग के बाद क्या करना है, अंजन का प्रयोग करना है। अंजन के बाद नश, गंडू, धूमपान और तांबुल का प्रयोग। फिर अभ्यंग करेंगे, फिर व्यायाम करेंगे, फिर व्यायाम के बाद क्या करेंगे, उपटन लगाएंगे, उपटन के बाद स्नान करेंगे और स्नान के बाद भोजन करेंगे, ठीक है। तो एक तरह से हमारी दिनचर्या यहाँ पर एंड हो गई है। तो अगर टेन मार्क्स पे क्वेश्चन आता है तो यहाँ तक लिखना है, और उसके बाद जो सोने वाली चाहे सोने वाला है ना, जो आगे अभी हम पढ़ेंगे शयन के लिए जो विधियाँ बताई है, जो रात्रिचर्या बताई है, हमारा बिस्तर कैसे होना चाहिए, ये सब चीज़ें वो आएगा। ये सद्व्रत ये अलग से एक टॉपिक आता है, लेकिन सद्व्रत ऐसा है कि हमें कैसा व्यवहार करना चाहिए दिन भर में, ठीक है। तो इसको भी हम दिनचर्या में आचार्यों ने इसको इन्वॉल्व किया, लेकिन हमको इसके बारे में इतना डिटेल में नहीं लिखना रहता है। इसमें से सिर्फ एक क्वेश्चन अभी तक बहुत बार आया हुआ है, ये जो पाप कर्म बताया ना, दसवीं पाप कर्म, ये बहुत बार पूछा जाता है पाँच मार्क्स में, ठीक है। तो सद्व्रत क्या है कि हमको सभी के साथ कैसा व्यवहार करना है, किसके साथ कैसे बिहेव करना है, कैसे रहना है, वो सब सद्व्रत के अंतर्गत आता है, ठीक है। सुख का साधन धर्म, सुखार्थ सर्वभूतानां मता सर्वा प्रवर्तय सुखम च न विना धर्मात् तस्मात् धर्म परो भवेत्। मतलब सभी प्राणी चाहते हैं कि हमें सुख मिले, अतः उनकी प्रवृत्ति मतलब उनके जो कार्य करने की जो लगन है उसे सुख पाने के लिए और सुख की प्राप्ति के लिए धर्म प्राप्ति धर्म के बिना नहीं होती। अतः सभी को धर्म कार्य में तत्पर रहना चाहिए। मतलब जितने भी बुरे काम है ना वो सब नहीं करना और अच्छे काम करना, धर्म में प्रवृत्त रहना, ये सब सद्व्रत के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो क्या है कि जितने भी प्राणी हैं उनको सबको चाहते हैं कि हम हमेशा सुखी रहे, हमारा जीवन खुशमय रहे, तो उसके लिए उन्हें क्या करना चाहिए, धर्म की चीज़ों को फॉलो करना चाहिए, ठीक है। और सुख की प्राप्ति धर्म के बिना नहीं हो सकती, इसलिए सभी को धर्म कार्य में हमेशा तत्पर रहना चाहिए। मित्र अमित्र का सेवन विचार, हमेशा किसी से भी दोस्ती करनी, किसी से भी बात करनी, कुछ भी है तो हमें विचार करना चाहिए कि वो हमारे योग्य है या नहीं है, क्योंकि हमें हमें समझ में नहीं आता है और फिर अगर हम बुरी संगत में आ जाते हैं और हमें उनसे बुरी सलाह मिलती है तो हमारा व्यवहार भी बुरा हो जाता है। इसलिए हमें हमेशा सुमित्र, तो अच्छे मित्रों के साथ रहना चाहिए, हमारे जो शुभ चिंतक हो, जो हमारा हित चाहते हो और जो हमारा कभी बुरा नहीं सोचते हो, हमें हमेशा सही चीज़ें बताते हो, उनके साथ हमें मित्रता करनी चाहिए। भक्त्या कल्याण मित्राणि सेवेतर दुर्ग, मतलब अच्छे मित्रों का श्रद्धा सही शक्ति से सेवन करें, इनके विपरीत चरित्र वालों से दूर रहें, ठीक है। क्योंकि अगर अच्छे मित्रों के साथ नहीं रहेंगे तो उनसे हमारा बहुत सारा नुकसान होगा, इसलिए हमें मित्रता हमेशा अच्छे लोगों से करनी चाहिए।
धर्म का पालन करना है और अच्छे लोगों से मित्रता करनी है। अब है पाप कर्म, पाप कर्मों का त्याग करना चाहिए। यहाँ पे दस पाप कर्म बताए, ठीक है। तो इसको ये क्वेश्चन दसवीं पाप कर्म भी आता है कि कौन दसवीं पाप कर्म बताइए, या फिर कितने पाप कर्मों का हमें त्याग करना चाहिए, या फिर कौन से पाप कर्म ऐसे हैं जिन्हें हमें त्याग करने का दिनचर्या अध्याय में बताया है, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। तो दस कर्म है, ठीक है, जिन्हें हमेशा हमें हमेशा त्याग ही करना चाहिए। हिंसा अस्ते अन्यथा काम पैशून्य परुष अनृते संभिन्न आलाप व्यापदम व्यापदम अविद्या दग विपर्य पापम कर्मेति दशता काय वाग मानस त्यजेत। तो आप इनमें से दो लाइन भी अगर आप चाहे तो याद कर सकते हैं। अगर फाइव मार्क्स में क्वेश्चन आता है तो हमको हम कम से कम ये जो दस चीज़ें हैं उनका तो हम नाम लिख ही सकते हैं ना संस्कृत में, और इनका मीनिंग आएगा। फिर सबसे पहले क्या आता है, हिंसा, ठीक है। हिंसा मतलब क्या है, मार पीट या किसी के मन को दुखाना। तो हमको हमेशा हिंसा का त्याग करना चाहिए। अहिंसा परमो धर्म, अहिंसा हमारा सबसे अच्छा धर्म है, ठीक है। तो अगर हम हिंसा करेंगे, दूसरों को कष्ट पहुंचाएंगे, दूसरों को मारेंगे, तो ये एक पाप कर्म के अंदर आता है। इसलिए हमें हमेशा हिंसा का त्याग करना चाहिए। उसके बाद है अस्तेय। अस्तेय मतलब चोरी और लूट। तो चोरी करना तो चोरी करना तो पाप ही है ना, तो चोरी नहीं करना चाहिए। फिर तीसरा है अन्यथा काम, अनुचित ढंग से सुख भोग करना, मतलब अपने जो भी हमारे जो काम है, ठीक है, उनको सही से नहीं करना, अच्छी चीज़ों का त्याग करना, ये अन्यथा काम के अंदर आता है। फिर पिशुनता मतलब चुगलखोरी, कि एक इसकी बात उसको जाके बोलना, उसकी बात इसको बोलना, ये ये चीज़ भी सही नहीं है। इससे क्या होता है, दूसरों के बीच में द्वेष की भावना जागृत होती है, इसलिए पिशुनता भी नहीं करना चाहिए। फिर परुष वाक्य, कठोर वचन बोलना, ऐसे वाक्य बोलना जो किसी को जिससे बुरा लग रहा हो, जो किसी का मन दुखा रहे हो, वो उन शब्दों का भी प्रयोग नहीं करना चाहिए। तो अभी तक हमने कौन कौन से पांच देख लिए, हिंसा, अस्तेय, अन्यथा काम, पिसुनता और परुष वाक्य। उसके बाद आता है अनर्थ, मतलब झूठी बात, झूठ नहीं बोलना चाहिए। संभिन्न आलाप, सभी प्रकार, कभी कुछ और कभी कुछ कहना, दोगलेपन वाली बातें नहीं करनी चाहिए, ठीक है। फिर आता है व्यापक, किसी को मार मारने या फिर मरवा डालने की योजना बनाना। अविद्या, दूसरों की संपत्ति को हड़पने की इच्छा रखना और द्रग विपर्य, शास्त्र के निर्दोषों के विपरीत सोचना, ठीक है। तो ये दस चीज़ें नहीं करनी चाहिए। तो कौन कौन से दस चीज़ें आती हैं यहाँ पर? हिंसा मतलब मारपीट करना, इससे मतलब चोरी करना, अन्यथा काम मतलब अनुचित काम करना, फिर सुनता मतलब चुगलखोरी, परुष वाक्य कठोर वचन, अनर्थ मतलब झूठ बोलना, संभिन्न आलाप मतलब दोगलापन। फिर आता है व्यापक, किसी को मारने या फिर मरवा डालने की योजना बनाना, अविद्या दूसरों की संपत्ति हड़पने की इच्छा करना और द्रग विपर्य, जो शास्त्रों में नियम बताए, जो अभी हम आगे और सदरत पढ़ेंगे, तो उन सबका अच्छे से पालन नहीं करना। ये दस पाप कर्म आते हैं और इनका हमेशा त्याग करना चाहिए।
फिर आगे बहुत सारे ऐसे नियम हैं जिनको हमें हमें पालन करना चाहिए, हमें उनका त्याग नहीं करना है, ये हमारे लिए अच्छी चीज़ है, तो हम उनको एक बार बस पढ़ लेते हैं, ठीक है। जिनकी कोई आजीविका नहीं है, जो रोग या शोक से पीड़ित है, उनके साथ शारीरिक आर्थिक शक्ति के अनुरूप अनुचित व्यवहार करें, अर्थात आजीविकाहीनों को आर्थिक सहायता, रोगियों को चिकित्सा आदि की सहायता तथा शोक पीड़ितों को उचित आश्वासन देकर उनके अनुकूल व्यवहार करना। मतलब जो बहुत ज़्यादा गरीब है, जो जो किसी शोक या रोग से पीड़ित है और वह आर्थिक रूप से भी वो कुशल नहीं है अपने चिकित्सा कराने के लिए, तो हमको उसके अनुरूप उनकी चिकित्सा करनी चाहिए, शोक पीड़ितों का आश्वासन देना चाहिए, ठीक है। मतलब उनसे अच्छे से व्यवस्था व्यवहार करना चाहिए। अगर हम हम इस योग्य है कि हम उनको कुछ आर्थिक सहायता दे सकते हैं तो हम वो भी दे सक देना चाहे तो दे सकते हैं। तो ये सब अनुकूल व्यवहार है कि अगर कोई व्यक्ति है और जिसको हमारा हम ऐसा कुछ भी है जो हम उसको कर सक हम उसके लिए कर सकते हैं, तो वो सद्व्रत के अंदर आता है। समदृष्टिता का निर्देश, मतलब सबको एक समान समझना, सभी प्राणियों को अपने समान समझे, भले कीड़े मकोड़े चींटियाँ ही क्यों ना हो, किसी को क्षुद्र ना समझे, उन्हें कष्ट न पहुँचाए, उन पर दया रखे। कि सभी को समान समझना चाहिए, किसी को भी छोटा या नीच नहीं समझना चाहिए और उनको कष्ट नहीं पहुँचाना चाहिए। सबका सम्मान करना चाहिए। स्पेशल किनका? देवता, गाय, ब्राह्मण, वृद्ध, वैद्य, नृप और अतिथि, ठीक है। देवता, भगवान, गाय, ब्राह्मण, वृद्ध, वैद्य मतलब चिकित्सक, नृप मतलब राजा और अतिथि जो हमारे घर आए, उनकी पूजा करें और उनको उचित सम्मान दे। अतिथि देवो भव, सबको देव के समान समझना चाहिए। राजा को देव के समान समझना है, वैद्य को देव के समान समझना है, मतलब इन सबका सम्मान करना है, ठीक है। तो सबके साथ अनुकूल व्यवहार करना है, सबको एक समान देखना है और सम्मान करना है। उसके बाद क्या है, याचकों का की सम्मान विधि। याचकों के अपनी शक्ति के अनुसार कुछ देना चाहिए। याचक मतलब जो हमारे यहाँ कुछ मांगने आते हैं, जिन्हें कुछ चाहिए, उनको अपनी शक्ति के अनुसार हम जितना दे सकते हैं उसके अनुसार कुछ देना चाहिए। उन्हें निराश नहीं लौटाना चाहिए और ना ही उनका अपमान करना चाहिए, ठीक है। ठीक है, हम नहीं दे सकते कुछ तो हम उन्हें अच्छे से मना भी कर सकते हैं, लेकिन उन पे ज़बरदस्ती उन पे चिल्लाना, उनका अपमान करना, ये सही नहीं है, ठीक है। और अगर हम कुछ दे सकते हैं, हमारी शक्ति के अनुसार हम कुछ देना चाहते हैं तो ठीक है, लेकिन उनका अपमान नहीं करना चाहिए। सदा सबका उपकार करना, भले ही अपकार करने की के लिए तैयार शत्रु ही सामने क्यों ना हो, उन उनके प्रति भी उपकार करना चाहिए। मतलब हमेशा किसी के बारे में भी बुरा नहीं सोचना चाहिए, चाहे सामने शत्रु ही क्यों ना हो। सबके बारे में अच्छा सोचना चाहिए, सबके लिए अच्छा करना चाहिए। समभाव का निर्देश।
सुख में दुख में समान भाव रहे। किसी कारण से संपत्ति मिली और किसी कारण से विपत्ति मिली, मतलब सुख मिला है दुख मिला है, इसका पता करें। जिस कारण से विपत्ति मिले उस कारण से द्वेष करना चाहिए, न कि विपत्ति से द्वेष करें, ठीक है। मतलब हमें पहले हमें सुख और दुख में समान रहना चाहिए, ठीक है। और अगर हमको किसी प्रकार से दुख या सुख मिल रहा है तो हमें पहले सोचना चाहिए कि हमने ऐसा क्या किया जिससे हमको सुख या दुख मिला। और अगर हमको दुख का कारण पता चलता है तो हमें उस कारण से द्वेष करना चाहिए, हमें दुख से द्वेष नहीं करना चाहिए। हमें इस बात पर रोने नहीं बैठना है कि मैं इतना दुखी हूँ, मेरे जीवन में इतना हो रहा है। हमें सोचना चाहिए कि हमको किस प्रकार किस चीज़ से दुख मिला है और फिर उस उस कारण का त्याग करना चाहिए। मधुर भाषण, समय पर बोले, हितकर बात करे, थोड़ा बोले, ऐसी बात करे जो किसी को बुरी नहीं लगे, और हमेशा मीठा वचन बोले, ठीक है। सबसे अच्छे से बात करना चाहिए, जिस समय जो बोलना चाहिए वो बोले, हितकर बोले और ऐसा कुछ ना बोले जिससे किसी को बुरा लगे। फिर भाषण विधि, पहले बोले अर्थात मित्र के मिलते ही उसके बोलने से मैं पहले मैं पहले मैं बोलूँगा, यह भाव मन में होना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि मुझे पहले वो बोलेगा तभी मैं बोलूँगा, हम भी बोल सकते हैं। कुशल प्रश्न करने लगे, प्रसन्न चित्त सभ्य व्यवहार करे, सरल भाव, अकेला सुखी न रहे, अर्थात न अपने बंधु बांधव इष्ट मित्रों के साथ सुख का उपभोग करे, सबके साथ विश्वास न करे और सबके साथ अविश्वास भी न करे। मतलब क्या है, अगर हम किसी मित्र को देख रहे हैं तो हम हमें ये भावना होनी चाहिए कि मैं इससे बोलूँ, ऐसा नहीं कि जब ये बोलेगा तभी मैं बोलूँगा इससे, ठीक है। सबसे अच्छे से कुशल प्रश्न पूछना चाहिए, सबके साथ अच्छे व्यवहार करना चाहिए, दयालु वाला भावना, सब सब सुखी रहे। अगर हम किसी प्रकार का सुख का उपभोग कर रहे हैं, हम किस प्रकार से खुश हैं, तो सब अपने दोस्तों के साथ मिलकर उस सुखी को व्यक्त करें, उस खुशी को व्यक्त करें, सॉरी। फिर हर किसी पे विश्वास भी नहीं करना है और हर किसी पर अविश्वास भी नहीं करना है। मतलब अगर हम हर किसी पर विश्वास करने लगे तो वो हमारे लिए नुकसानदायक होगा, और अगर हर किसी पर नहीं करेंगे तो फिर हम अकेले रह जाएंगे, ठीक है। इसलिए इन सब का विचार करके हमें विश्वास करना चाहिए। फिर विचार को गुप्त रखें, न अपने को किसी का शत्रु और न दूसरे को अपना शत्रु बताएं। किसी ने अपना अपमान किया हो उसका तथा उसके स्वामी राजा आदि की अपने प्रति स्नेहहीनता का ही वर्णन किसी से न करें, ठीक है। ना किसी को, मतलब ऐसा किसी को नहीं कहना कि मैं इसका शत्रु हूँ या फिर ये मेरा शत्रु है। और अगर किसी ने अपना अपमान किया है तो हर किसी के पास जा जा के नहीं बताना है यार इसने मेरा अपमान किया है, अब मैं इससे मैं मेरा इससे स्नेह नष्ट हो गया है, ऐसा कुछ नहीं, ठीक है। अपने विचार अपने साथ ही रखना चाहिए, क्योंकि उससे फिर वो जो हमने दर्शित पाप कर्म पढ़े थे उसमें उसके अंतर्गत आ जाते हैं। देखो हमने पढ़ा था यहाँ पे।
पिशुनता पढ़ा था हमने, चुगलखोरी या फिर दोगलापन, ये सब इन चीज़ों के अंदर आता है। और हाँ, फिर हमको पाप कर्म नहीं करना है क्योंकि परच्छंद अनुवर्तन, दूसरे के मन का अभिप्राय समझकर जो व्यक्ति जिस प्रकार संतुष्ट होता है उसके साथ वैसा ही व्यवहार करना चाहिए, ठीक है। परारा पराराधन पंडित कहते हैं, मतलब क्या है इसको कि जैसा सामने वाला व्यक्ति जो चाह रहा है कि हमें उसके साथ वैसा व्यवहार करना चाहिए, उसी के साथ वैसा ही अच्छे से व्यवहार करना चाहिए जिससे वो संतुष्ट हो जाए और हम भी संतुष्ट रहें, ठीक है। ये जितने भी हम पढ़ रहे हैं ये ऐसे एग्जाम में पूछते नहीं है, लेकिन हमको एक नॉलेज के लिए पता होना चाहिए। हम अगर संहिता पढ़ रहे हैं तो हमको उसमें एक भी पॉइंट ऐसा नहीं जो हमको उसको छोड़ना है, ठीक है। उसके बाद आता है इंद्रिय व्यवहार। आँख, कान आदि ज्ञानेंद्रियों के रूप, शब्द आदि अपने अपने विषयों का उपभोग करने से न रोके, परंतु उन उन विषयों में उन्हें अत्यंत लोलुप भी न होने दे। हमने देखा था कि इंद्रियों का अयोग, अतियोग और मिथ्यायोग नहीं होना चाहिए, मतलब जो इंद्रियों का सम्यक योग होना चाहिए। तो आँख, कान आदि जो ज्ञानेंद्रियां हैं ना, उन्हें अपने विषयों पे जितना उपभोग करना चाहिए बस उतना उपभोग करें, ना उनको रोके और ना ही उनको ज़्यादा लोलुप होने दें उनके विषयों को देखने के लिए। त्रिवर्ग क्या है? धर्म, अर्थ और काम। इनकी प्राप्ति न हो ऐसा कार्य न करे, ठीक है। ऐसा कोई कार्य न करे जिससे हम धर्म, अर्थ और काम की प्राप्ति न हो। सभी धर्मों का आचरण करना चाहिए। धर्मों के मध्य मार्ग से चले, किसी धर्म का घोर समर्थक या घोर विरोधी न बने। मतलब ज़्यादा भी उस धर्म में लीन नहीं होना है और उसका हमेशा के लिए त्याग भी नहीं करना चाहिए, मध्य मार्ग में चलना है, ठीक है। अब आता है शरीर शुद्धि के प्रकार। हमारे शरीर को हमेशा शुद्ध रखना चाहिए। नीच रोम न कश्म अश्म न क्षमश्रु निर्मलांग निर्मलांगी घ्रममलायन स्नानशील सुशुर्भि सुवेशा अनुलबणो उज्ज्वला। मतलब रोम नख श्मश्रु इन्हें अधिक न बढ़ाए। मतलब रोम क्या होता है, जो हमारे स्मॉल हेयर्स होते हैं ना वो, नख, नेल, श्मश्रु, दाढ़ी, मूछ, इन्हें अधिक न बढ़ाए, इन्हें काटते और कटवाते रहे। पैरों को स्वच्छ रखें, गुद मार्गों को साफ रखें, प्रतिदिन स्नान करें, सुगंधित पदार्थों का सेवन करें, वस्त्र धारण करें अच्छे, और उद्धत वेश न बनाए, मतलब अच्छे सभ्य आचरण वाला वेश बनाए रखना चाहिए, ठीक है। मतलब नेल्स वगैरह अच्छे से काटना चाहिए, हाथ पैर स्वच्छ होने चाहिए, मल मार्गों को साफ करना है, रोज स्नान करना, अच्छे कपड़े पहनना, ये सब चीज़ें। रत्न धारण करना चाहिए। रत्न एक तरह से औषध द्रव्य भी होते हैं, तो हमें रत्नों का धारण करने से, मंत्रों का प्रयोग करने से हमारा शरीर स्वस्थ रहता है। छाता आदि का धारण, छाता लगाकर चले, जूता पहनकर चले और चार हाथ आगे तक के मार्ग को देखकर चले। संहिता में बताया गया कि हमें हमेशा हमारे साथ छाता रखना चाहिए, ठीक है। जूता पहन के चलना चाहिए और चार हाथ आगे तक के मार्ग को देखते हुए चलना चाहिए। ये ना उस टाइम की बात है, प्राचीन काल की। उस समय क्या होता था क्योंकि उस समय पे बहुत ज़्यादा मतलब जानवरों का बहुत भय रहता था, तो इसलिए जूता पहन के, और अभी भी जूता पहन के ही जाते हैं हम लोग, क्योंकि उससे पैरों को नुकसान पहुंचा है और हमारे पैरों के तलवों से हमारे नेत्र जुड़े रहते हैं, इसलिए हमें उनकी रक्षा करनी चाहिए। और चार हाथ आगे तक के मार्ग को इसीलिए देखना चाहिए कि कहीं कोई जानवर तो नहीं आ रहा, हमें उससे हमारी रक्षा करनी चाहिए, ठीक है। फिर दंड धारण, रात में यदि आवश्यक कार्य आ जाए तो हाथ में लाठी लेकर चले, सिर में पगड़ी बांध ले और टोपी पहन ले, किसी के साथ में सहायता ले, ठीक है। अगर रात को कहीं जाना है तो लाठी लेके चलना चाहिए, क्योंकि कभी कहीं भी कोई भी जानवर का डर हो सकता है। सिर में पगड़ी और टोपी इसलिए बांधना चाहिए क्योंकि हमारे सिर की रक्षा करनी चाहिए, और साथ में अगर कोई होगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, अकेले रात को गमन नहीं करना चाहिए। उसके बाद आता है गमन निर्देश। देव दे चैत्य मतलब देव स्थान, बौद्ध जन्म पर न चढ़े, ध्वजा के डंडे पर न चढ़े, निंदित कर्म करने वाले पुरुष की छाया का स्पर्श न करे, भस्म राख या फिर भूसी के ढेर पर, अपवित्र स्थान पर और बालू के ढेरों पर न चढ़े, ठीक है। ऐसे स्थानों पर नहीं जाना चाहिए जिससे ना हमें कुछ, हम पाप के भागीदारी बने या फिर जिससे हमें कुछ नुकसान हो। चैत्य मतलब समाधि वगैरह पे नहीं चढ़ना चाहिए, ध्वजा के डंडे पर नहीं चढ़ना चाहिए। एक तो वो अगर हम धर्म के हिसाब से देखें तो वो धर्म के हिसाब से कि हमको उस पर नहीं चढ़ना चाहिए, ऊपर से अगर हम ध्वजा के डंडे पर चढ़ेंगे तो हम गिर सकते हैं, हमारा नुकसान हो सकता है, ठीक है। फिर भस्म तूस इनके ढेर के पास चलने से भी कुछ जीव जंतु का भय हो सकता है। अपवित्र स्थानों पर जाना, बालू के ढेर आदि पर चढ़ने से गिरने का भय होगा, ठीक है। और भी बहुत सारे कार्य, निषिद्ध कार्य, मतलब इन कार्यों को नहीं करना चाहिए। जैसे वेग वाली नदी या फिर गहराती हुई नदी के बाहों में तैर कर पार न करें, ठीक है। अगर नदी में बहुत सारा पानी है, बहुत स्पीड में वो बह रही है, तो उसमें तैरना नहीं चाहिए। अग्नि के समीप नहीं जाना चाहिए। दूषित सवारी पर जैसे कोई नहीं चढ़ता है, उसी प्रकार से जिस नाव को डूबने का भय उस पर नहीं चढ़ना चाहिए। जिस वृक्ष के टूट कर गिरने का भय हो उस पर नहीं चढ़ना चाहिए, ठीक है। छींक आदि आने पर क्या करें, मुख को ढके बिना न छींके, न हंसे, न जम्हाई ले, ठीक है। छींकने, हंसने और जम्हाई लेने से पहले मुख को ढकना चाहिए। अभी कोविड में ये बहुत स्पेसिफिक हो गया है कि अगर हम छींक रहे हैं, हंस रहे हैं, जम्हाई ले रहे हैं, तो अभी तो हम मास्क पहन रहे हैं या फिर मुख पर हाथ तो रखना, क्योंकि इससे वायरस या फिर वायरस के आने का भय रहता है। हमारी जो ड्रॉपलेट्स होती है वो ट्रांसमिशन का भय रहता है, इसलिए उन लोगों ने पहले ही बता दिया था। अगर हम उन चीज़ों का पहले से फॉलो करते हैं तो अभी इन इतनी सारी डिसीज़ के फैलने का टेंशन नहीं होता। जितनी भी हमने कंटामिनेशन से जितनी भी होने वाली डिसीज़ेज देखी है उनमें ड्रॉपलेट इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है।
फिर आंगिक चेष्टा का निषेध। अकारण नासिका के छिद्रों में उंगली से न खोदे, अकारण भूमि को उंगली से न खोदे, टांगों बाहों आदि से विकृत चेष्टाएं न करे, जैसे मुख बिचकाना, आंखें मटकाना आदि, ये विकृत चेष्टाएं नहीं करनी चाहिए, ठीक है। शारीरिक आदि चेष्टाओं की मात्रा, शरीर, मन और वाणी की चेष्टाओं को थकान होने से पहले ही रोक देना चाहिए। मतलब कुछ भी काम इतना नहीं करना चाहिए कि हमारा शरीर थक जाए, क्योंकि उससे थकान के बाद में बहुत सारी डिसीज़ होती है। इसलिए जो थकान होती है उसको भी जब तक हम कर सके धारण तभी तक करना चाहिए। चिरकाल तक जांघों को ऊपर की ओर उठाकर लेटा न रहे, ठीक है। और भी अन्य सदाचार बताए हैं, जैसे कि रात में वृक्ष के नीचे न जाना, नहीं जाना, चैत्य के समीप मतलब जो देवताओं के स्थान है वहाँ जाना, वहाँ नहीं जाना, चौराहे पर, देव मंदिर, मध्यशाला, जो कोई सूना घर हो, घोर वन, सुनसान घर, शमशान में दिन में भी नहीं रहना चाहिए, ठीक है। तो रात में वृक्ष के नीचे, चैत्य भूमि में, चौराहे पर, देव मंदिर, मध्यशाला, सुना घर, घोर वन में, और कुछ कुछ जगह ऐसी है जहाँ पर तो शमशान वगैरह में दिन में भी नहीं जाना चाहिए। सूना मतलब क्या होता है, कसाई घर या फिर जहाँ पे फांसी दी जाती है ना उन जगह पे। उसके बाद क्या है, सूर्य को एकटक नहीं देखना चाहिए क्योंकि उससे आंखों में प्रॉब्लम आती है। सिर पर बोझ नहीं रखना चाहिए उससे क्योंकि हेडेक वगैरह की प्रॉब्लम होती है। सूक्ष्म, चमकीले, अपवित्र, अप्रिय पदार्थों को देखना नहीं चाहिए। आप जब शाला के पढ़ेंगे तो उसमें नेत्र विकार का जो निदान है ना, तो नेत्र रोगों के निदान के अंदर ना ये सब लिखा है, सूक्ष्म चमकीली चीज़ों को देखना, अप्रिय पदार्थों को देखना, उससे क्या नेत्र रोगों के होने का भय रहता है, इसलिए, ठीक है। फिर मद्य का मद्य का विक्रय नहीं करना, मतलब मद्य को ना खरीदना, मद्य का निर्माण भी नहीं करना, उसका लेन देन पीना, ये सब चीज़ें नहीं करनी चाहिए। केवल औषधार्थे सुरा पीबेत, मतलब सिर्फ सुरा को औषध के रूप में पीना चाहिए, ठीक है। उसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें कि पूर्व की दिशा की ओर से वायु आ रही है, सामने से वायु आ रही है, धूप, धूल, तुषार मतलब ओस, झोंके में चलने वाली वायु, इन सब का सेवन नहीं करना चाहिए। शरीर की स्थिति सीधी न हो, ऐसे न छींके, न डकार ले, न खांसे, न सोए, न खाना खाए, न मैथुन करे, मतलब सीधी स्थिति हो तभी करे सब, ठीक है। नदी के किनारे की छाया में न बैठे और राजा के शत्रु के साथ न बैठे, सर्प, दांत से काटने वाले कुत्ते आदि प्राणियों से दूर रहे, सिंह से मारने वाले सांड, भैंसे आदि प्राणियों से दूर रहे, नीच कार्य अति निपुण व्यक्तियों से सेवा न करे और उत्तम पुरुषों के साथ झगड़ा न करे। फिर मध्यकाल में भोजन, स्त्री सेवा, सोना, अध्ययन आदि विषयों पर विचार करे। हमेशा भगवत भजन करने रहना चाहिए। शत्रु और यज्ञ गण आदि का त्याग करना नहीं चाहिए।
शत्रु, यज्ञ, गण, अकीर्ण, गणिक और पणिक, मतलब जो दुकान होटल आदि का भोजन नहीं करना चाहिए, ठीक है। शत्रु के घर भोजन नहीं करना चाहिए, जहाँ पर यज्ञ हो रहा है वहाँ पे भोजन नहीं करना चाहिए, वेश्याओं के यहाँ भोजन नहीं करना चाहिए, कहीं भी इधर उधर रखा हुआ भोजन नहीं करना चाहिए और दुकानें होटल में भोजन नहीं करना चाहिए। गात्र, काक आदि से, मुख से, नाखूनों से बाजा बजाने की नकल न करें, मतलब नेल्स से नेल्स कुछ आवाज़ निकालना, ये सब चीज़ें नहीं करनी चाहिए। हाथों को हिलाना, बालों को कंपन न कराना, ये सब चीज़ें परित्याज्य विषय है, ठीक है, इन सब का त्याग करना चाहिए। और क्या है, जल, अग्नि, पूज्य जनों के बीच में से होकर इधर उधर नहीं जाना चाहिए। फिर क्या है, शमशान में चिता के धुएं से दूर रहे, मद्य का अभ्यासी न बने, स्त्रियों पर विश्वास न करे, उन्हें स्वतंत्रता प्रदान न करे क्योंकि प्रायः साहसिक स्त्रियाँ, ठीक है। तो ये सब चीज़ें उन लोगों ने उस टाइम में बताया था। अभी हम इनमें से बहुत कम चीज़ें जिनको फॉलो करते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है अन्य और सदुपदेश। सभी प्रकार के सांसारिक व्यवहारों को सीखने के लिए बुद्धिमान मानव संपूर्ण संसार की ही आचार्य, सबको गुरु मानना चाहिए। हमें किस जिससे जो भी सीखने को मिल रहा है ना, हमें उसको सीखना चाहिए, ठीक है। किस फिर भी सांसारिक अर्थ की परीक्षा हित है हित है या और क्या अहित है, इन सब का विचार करके अनुकरण करना चाहिए। हमें जिससे जो सीखने को मिल रहा है हमें सीखना चाहिए। फिर हमें इसका विचार करके कि कौन सी चीज़ हमारे लिए अच्छी है, कौन सी अच्छी नहीं है, उसको हमारे अंदर हमें लेना चाहिए। सदाचार का सूत्र। आर्द्र संतानता त्याग काय वाक चेतसाम दम सर्वार्थ बुद्धि परार्थेषु पर्याप्तमिति सुधृतम। सभी प्राणियों पर दयालु होना, दान देना, शरीर मन और वाणी पर नियंत्रण रखना और स्वतंत्र उन्हें मतलब शरीर मन और वाणी को स्वतंत्र नहीं छोड़ना, दूसरों के अर्थों में स्वार्थ बुद्धि रखना, यह सब सदाचार है, ठीक है। तो जहाँ पे सदाचार आता है, अगर हम अगर दो मार्क्स में आता है तो हम इतना सा भी लिख सकते हैं कि सभी पर दया रखना, दान देना, मन वाणी और वचन पर नियंत्रण रखना, सबको अपने से जैसा समझना, ठीक है। आजकल मेरे दिन रात कैसे बीत रहे हैं, मैं कैसा होता जा रहा हूँ, इसका विचार करके प्रतिदिन ध्यानपूर्वक विचार करके पुरुष कभी भी दुखी नहीं रहता। तो इन सब का विचार व्यक्ति को हमेशा करना चाहिए, ठीक है। इस प्रकार ये हमारा ये चैप्टर खत्म होता है, सेकंड चैप्टर दिनचर्या अध्याय। इसमें से इम्पोर्टेंट क्या है, दिनचर्या दस नंबर में आता है। तो हमने जो दिनचर्या में चीज़ें देखी थी ना, दिनचर्या की परिभाषा, ब्रह्म मुहूर्त, दंत धावन, इन सबको आप अच्छे से देख लेना। फिर जैसे दंत धावन में लिखा है कि कितने अंगुल का होना चाहिए, कौन से द्रव्य से हमको दंत धावन करना है, निषेध किसका है, फिर अंजन, नस्य, तांबूल, अभ्यंग, व्यायाम, उपटन, ये पूरा दिनचर्या, भोजन वगैरह सब हो गया। उसके बाद सदव्रत में इतना कोई इम्पोर्टेंट नहीं है, बस जो दत्सवित पाप कर्म है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ये इस चीज़ को अच्छे से पढ़ लेना। बाकी तो ये चीज़ें हैं जो हम मन से भी लिख सकते हैं।
बाकी इनमें ऐसा कुछ नहीं है। और लास्ट में जो सदव्रत का सूत्र था, सदाचार सूत्र, इसको कर लेना, ठीक है। इसी के साथ ये वाला चैप्टर हमारा यहीं पे एंड होता है। हमने Ashtang Hridaya के दो चैप्टर, फर्स्ट आयुष कामी अध्याय और सेकंड दिनचर्या अध्याय यहाँ पर ख़त्म कर दिया है। अगर आप लोगों को कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you so much.